अवीज हेर एंड ब्यूटी फैमिली सेलून ब्राइडल मेकप हो या इस्पा, हेर कटिंग हो या नेल एक्स्टेंशन मेट्रो सिटीज की तरज पर अवीज हेर एंड ब्यूटी फैमिली सेलून लेकर आया है वो सब कुछ जो बनाता है आपको और भी खुबसूरत जिहां अवीज हेर एंड ब्यूटी फैमिली सेलून बंबे बजार गांधी वाच के सामने खंडवा मद्य प्रदीश के खंडवा में मुस्लिम समुदाय के मौजिज लोगों द्वारा आज खंडवा कलेक्टरेट में गयापन सौपा गया आपको बता दें कि मुस्लिम समुदाय के लोगों ने खरगोन में हुई घटना को लेकर कहा कि यह एक सू नियोजित साजिश थी गाम नौमी की सुबह यात्रा निकलने से पहले भाशन बाजी हुए इसमें लोगों को भढ़काया गया लोग अधियार लेकर निकलें मुस्लिम एरिया में जाकर नारेबाजी की जिसके बाद लोगों को उकसाया गया और इस तरह की घटनाए हुई और वह इसकी निंदा करते हैं उन्होंने कहा कि रोजे का महीना चल रहा है रमजान का पाक महीना चल रहा है ऐसे में लोगों को भढ़का कर उनका तिहार खराब करने और उन्हें परिशान करने की साजिश चल रही है उन्होंने कहा कि जिस तरीके से मुस्लिम समुदाय को परिशान किया जा रहा है यह कई न कई प्री प्लानिंग के तहत किया जा रहा है वह इसकी निंदा करते हैं और यह मांग करते हैं कि इस तरह की घटनाओं को रोका जाए आए उन्होंने क्या कहा उनकी पूरी बात आपको सुनवाते हैं तरीके से बाहर के कुछ लोग डेली से कुछ लोग आते हैं और कुछ हमारे खंडवा जिले के भी लोग वहां पर जाते हैं शोबा यातरा राम नॉमी की निकलने से पहले महां पर एक स्पीच दी जाती है और इस्पीच के माध्यम से लोगों को उखसाया जाता है और फिर वो शोबा यातरा में लोग शामिल हो के हतियारों के साथ एक मुस्लिम बहुले छेतर के अंदर जाते हैं तो इसका मतलब अपने रोजे रखके इफ़ार के वक्त में जो लोग इफ़ारी की तैयारी में रहते हैं लेकिन ऐसे वक्त के अंदर सुनियो जित तरीके से जिस तरीके से राम नौमी का जो जुलूस निकाला गया है उस तरीके से इस मुस्लिम महले में आने के बाद गलत तरीके नहरे बाज लगाई गई जिससे हालाट जो है वहाँ के खराब हुए और हम कड़े शब्डों में इसकी निंदा करते हैं और ऐसे हालाट दूसरी जगा नहीं नहीं बने इसलिए हम पर्शासन से ये मांग करते हैं और माननी है मुख्यमध्र het ग्रामध्री मद्यप पर्देश इस से भी ये मांग करते हैं कि पत्थर मारने वालों को अगर आफ स़जा दे हो तो दोनों तरफ आफ सजा दो एक तरफ दिखाया जाता है social media के मादियम से के मस्जिद के उपर पथ्राओ हो रहा है एक तरफ खंड़वा की अवाम कि आप जो हुआ हिंदू है यह न देखे यह ना देखे कि यह मुसलमान है आपम्द्र पर्देश के मुख्य मंत्री है आपको वो चीजों पर ध्यान देना चाहिए कि खरगोन में दंगा किस ने बढ़काया कौन लोग थे जो दिली से आए कौन लोग थे जो खंडवा से दिली खरगोन गे और फिर वहाँ पर अपने उत्तेजित भाशन देने के बाद महां की अवाम को उन्होंने ऐसा मेसेज दिया कि वह अवाम फिर वह जाती है शो में गोली लगी है वो गोली आई कहां से वो गोली उसी मजमें में से आई यह जहां पर अधिकारी जो मौजूद थे हम उसकी भी निंदा करते हमारे जो एसपी मोदे को जो गोली लगी है यहां जो टी आई मंड़ोई जीते उनके सर में चोट लगी वह पत्थर कहां से आए इसकी जाच होना चाहिए ना कि उपर बेटे बेटे या आदेश दे दिया जाए कि पत्थर वालों के घर को हम पत्थर बना देंगे पेले जाच तो करो कि पत्थर आए कहां से